लोगसभा चुनाओं के मद्दे नजर भारती जनता पार्टी पिछले चुनाओं में हारे हुए पूलिंग बूत पर फोकस कर अपनी स्थिती मजबूत करने में लगी है पार्टी ये वरिष्ट नेता बूत विजय संकल्प अभियान के तहद हर एक बूत पर पहुँचकर कारी करताओं के अंदर जोश भरने का काम कर रहे हैं इसी कड़ी ने मुख्यमंत्री विश्टुदेव साय शनिवार को ग्राम कांदल में आयोजित बूत विजय संकल्प अभियान का इकरम का शुभारम किया मुख्यमंत्री विश्टुदेव साय ने कहा कि पूरे 36 गड़ में बूत विजय अभियान का शुभारम हो रहा है नाचेगी छतिसगर में कॉंगरेस से भरोसा पूरी तरह उठ चुका है चाहे एक लाख रुपए दे या पांच लाख रुपए देने की बात कहें जनता अब विश्वास नहीं करने वाली है भाजपा 11 सीटेज जीतने वाली है साधी भी रही से तो कार्कम में आये रहे मैं और आज दुबाना आप मंगे एक आओं में आना होई से तो हमर संजे जी हमर विधायक जी बताई नहीं आपकोंगा भी मालूम है कि लोग सभा चुनाओं के संकनाथ हो चुकी से और तीन चरण में तुनाव संपन होना है अमर चत्तिर गड़ में और आप मनके ये लोग सभा राइफूर के ये चुनाओं हर्म साथ महीं के है ना तिसरा चरण में तो बोति किला तिसरा बार प्रधार मंची बनाना है कि नहीं प्रधार काम करते काम करते करते हैं और सबकर काम होते करलीएश की बार हम उनके प्रधानुंप्री बनाना है तो उन्हें आपना भी सयोग करना है तो एक शेत्र से संसा किता कि भीजना पढ़ी ना तो गोर्ण प्रचासी एक शेत्र ले अब प्राजे वह भाए आट बाल के विधाय के अभी मंत्री सब्कर सुख्टों के साथ है कि नहीं जो भी उकर पास में जाते हो सब्कर सुन्थे सब्कर सहीं करते ऐसे प्रचासी बनाइगे नहीं कि अधि तीन महिना में हमने जो जो काम करेंगे आप सब्कर मारूं है महतारी पंदानी होजना कि आपने हाथ उठा के बताए हो सब्कर एक किस्त मिली से अभी दूसरा किस्त हमने ताली के दव्यार है लेकिर काम हो कि यह वित्ति वर्ष्ट कि पूरे 36 गड़ प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी के आहवान पर बूत विजय अभ्यान का सुभारम हो रहा है। और इसमें हर घर में भारती जन्ता पार्टी का जण्डा लगाना है और अपने बूत में भारती जन्ता पार्टी को जिताने का संकल्ब लेना है और मेरा सभाग है कि आज ये कांदूल गाओं में हम यहां पर आए हैं और इस अभिहान का सुभारम कर रहे हैं अभी हम दो-चार घर में अपने हाथ से भारते जनता पार्टी का ध्वज लगाएंगे बाकी सभी हमारे कार करता और मदाता अपने अपने घरों में भारते जनता पार्टी का ध्वज लगाएंगे आप देखे ना नौ मन तेल होगा ना राधा ना चेगी खाली कुला वो लोग पकाते रहें अब भारत की जनता का विश्वास कांग्रिस पार्टी से उड़ चुका है और छटिस गड़ में तो पूरी तरह से उड़ चुका है क्योंकि पांच साल ये लोग सिर्फ ठगने का काम की है अब ये लोग चाहे एक लाग रूपिया देने की बात कहें या पांच लाग देने की कहें अब जनता इनकी बातों पर विश्वास करने वाली नहीं है और हम लोग 11 की 11 लोग सभासीट भारती जनता पार्टी को जिता के दे रहे हैं